हेलो दोस्तो स्वागत है आपका अपने ही चैनल पे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक बहुत ही खूपसूरत कुर्टी में बोड नेक डिजाइन लेकर आए हैं दोस्तो बोड नेक डिजाइन के साथ-साथ हम आपको एक नीचे की तरफ बहुत ही खुबसूरत सा डिजाइन भी बना कर दखाएंगे जिसके लिए दोस्तो हमने यहाँ पर मल्टी कलर की पाइपिन ली हुई है दोस्तो यह पाइपिन आपको मार्कीट में काफी असानी से मिल जाएगी साथ ही दोस्तो हमने यहाँ पर कुर्ती के ही कलर की कुछ डोरियां भी बनाई हुई है जिनको हम डेजाइन में यूज करने वाले हैं और दोस्तो हमने यहाँ पर अपने कुछ वीट्स भी लिये हुए हैं जिनकी मदद से बहुत ही खुबसूरत डिजाइन बनकर तयार होगा तो दोस्तो इस डिजाइन को बनाने से पहले हम आपको अपना एक छोटा सा मैसिज भी देना चाहते हैं दोस्तो मैसिज यह है हमारी एक वेबसाइट है जिसका नाम है www.roofashionpoint.com जहां पर आपको बहुत ही खुबसूरत खुबसूरत ब्लाउस के डिजाइन्स, कूर्ती के डिजाइन्स और आप अपनी फैबरिट एक्टर्स के आउटफिट्स के बारे में भी जान सकते हैं अगर आप इन सब चीजों में इंटरस रखते हैं तो हमारी वेबसाइट पर विजिट जरूर करें तो दोस्तो इस डिजाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पर सबसे पहले तो एक board next simple ही तरीके से काट लिया है आप इसे आसानी से काट सकते हैं इसके बाद दोस्तो जो हम डिजाइन बनाने वाले हैं उसके लिए हमने यहाँ पर साड़े 15 इंच लंबी बुकरम लिए और चौड़ाई में लिए धाई इंच इसको हम इस तरीके से double fold कर लेंगे और fold करने के बाद इसमें हम cutting करेंगे बुकरम को double fold करने के बाद में दोस्तो आपको क्या करना है उपर से साड़े 14 इंच पर एक mark लगाना है देखी इस तरीके से यह हमने mark लगा लिया है और इसके बाद दोस्तो आपको क्या करना है हलका सा mark margin लेते हुए इस तरीके से निशान लगा लेना है सीधा उपर तक और अब इसकी cutting कर लेनी है दोस्तो इसी तरीके से margin दोस्तो आपको इसमें इतना लेना है कि total gaping जो आये इसकी बीच में quarter range किया जाए और इसके बाद दोस्तो आप अपने हिसाब से बाहर की तरब उकरम रख सकते हैं तो देखी दोस्तो इसको हमने इस तरीके से यहाँ पर cutting कर लिया है और इसके बाद दोस्तो हम इसे क्या करेंगे इसे हम कुर्ती के ही सेम कपले पर चिपका लेंगे और चिपकाने के बाद बताएंगे आपको क्या होगा तो देखी दोस्तो हमने अपने pattern को चिपका लिया है और चिपकाने के बाद में यी हमारी कुरती है और कुरती का जोस्तो ये सीदा भाग है सीदे भाग के उपर राइट हैंड पर आपको ये design बनाना है तो आपको क्या करना है यहाँ से जो आपकी कंधी का corner है यहां से आपको एक सीधा 4 इंच पर मार्क लगाना यह देखिए अब यह 4 इंच का जो मार्क है आपको इसके उपर इस तरीके से आपको अपना यह पैटन सेट करना है बिल्कुल सीधा नीचे तब और रखने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है बुकरम के बराबर बराबर अंदर की तरफ आपको सिलाई लगानी है नीचे से उपर तब और इसे अटेच करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है इसमें सीधा सीधा बीच में एक कट लगाना है ध्यान रहे दोस्तों बराबर में आपकी जो सिलाई लगी हुई वो ना कटे और नीचे की तरफ आने के बाद में दोस्तों आपको क्या गना है देखिए नीचे की तरफ जो आपका एक कोना ये है और एक कोना ये है दोनों कोनों पर इस तरीके से कैची को तिर्षा कट लगाना है ताकि ऐसा ना हो कि आपका जो कोना है वो ठीक ना निकले तो इसलिए कट ये लगाने होते हैं देखी दोस्तों कट लगाने के बाद में आपका जो कॉर्णर है वो कुछ इस परकार से बन गया है इसके बाद दोस्तों आप यह जो उपनी बुकर में इसको अंदर की तरफ fold करए और fold करने के बाद में finishing के साथ दोस्तों इस पे हम प्रेस लगा लेते हैं तो देखिए दोस्तों प्रेस लगाने के बाद में इसका जो look है वो कुछ इस प्रकार से आ गया है इसके बाद दोस्तो आपको क्या करना है इसकी दोनों ही किनारी पर आपको ये वाली piping लगानी है तो इसको हम कैसे लगाएंगे देखिए इसको इस तरीके से रखेंगे और सिर्फ piping ली piping नजर आएगी किनारी इसलाई लगाकर इसको सिंगल बूट से अटेच करेंगे दोस्तों यहाँ पर आने के बाद में आपको क्या करना है यहाँ से आपको कट से आदा इंच एक्ट्रा पाइपिन को कट कर देना है और कट करने के बाद में दोस्तों दुबारा से आपको पाइपिन फिर से रखनी है इसी तरीके से पाइपिन लगाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है देखिए यहाँ पर हमारी कूर्ती की 20 सेंटर में एक कट लगा हुआ है इस कट से जो हमारे नेक की ब्रॉडने से जैसे 9 इंच है तो 9 इंच का आधा हुआ साड़े चार इधर और साड़े चार इधर ट्रोटल हो जाएगा 9 इंच तो यह हम यहाँ पर निशान लगा लेते हैं यह हमने अपने निशान लगा लिए है और इसके बाद दोस्तों जो हमने अपना बोर्ड नेक कट किया था इसको हमें इस तरीके से इन निशानों पर सेट करेंगे तो यह देखी यहाँ पर हमने निशान उपर सेट कर लिया है और सेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक निशान लगा देना है इस तरीके से ताकि आपको याद रहे कि आपका जो नेक है वो यहाँ तक है तो इसको अब हम हटा देते हैं और हटाने के बाद दोस्तो आपको क्या करना है आपको लेनी है अपनी वो डोरी जो कि हमने आपको बदाएती है इस डोरी को लगाने के लिए आपको दोस्तो यहाँ पर एक एक इंच पर इस तरीके से तो लूप लगाने के लिए आपको क्या करना है देखिए को ब्रूड को cut करके ले ले zou से पर ऑपको इतनी है अब। दिखाने इसके बीच में सिर्फ weeds आपका फस जाए तो यहां पर हम इस तरीके से इसको set करते है cradle इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है तीन इंच ओड़ी एक पट्टी लेनी है और लंबाई में उतनी लेनी है जितना लंबा आपका डिजाइन है इसके बाद इसको हम इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद में देखी जो खुलाओ वाला है इस करने के बाद में सिलाई मारकर पहले हम इस पट्टी को अटेच करेंगे अब इसके बाद दोस्तों हम अपनी कूर्टी पर बोर्ड नेक को बनाएंगे तो बोर्ड नेक को बनाने के लिए दोस्तों हम अपने बोर्ड नेक को कूर्टी की कपड़े पर चिपका लेते हैं यह ह दोस्तों हम प्याद आपने कुटी पर छिजork करने के बाट दोस्तों नॉर्मल तरयुकिके से न्य00 today जरेंगे ठेवर कि जिस तरीके से बनते हैं उle니까 अब इसकी बात दोस्तो हम अपने नेक पर फिनीशिंग के साथ प्रेज लगा देंगे और नॉर्मल तरीखे से यहां पर पाइपिन को भी लगा देंगे तो देखी दोस्तो नेक में पाइपिन लगाने के साथ साथ हमने जो अपनी डोरी लगाई थी इनके अंदर दोस्तो हमने यहां पर अपने मोती जो है हाथ से अटेच कर दिये हैं जिसकी वज़े से हमारे पूरे नेक की जो फिनीशिंग है और डिजाइन है बहुत ही खुबसुरत हो गया है आपको हमारा आज का यह नेक डिजाइन कैसा लगा यह आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंती के आइकन को क्लिक ज़रूर कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे दोस्तो अगर आपको किसी कारण नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती है तो आप हमें हमारी वेबसाइट पर भी फॉलो कर सकते हैं